Hello everyone, welcome back to the channel तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Class 10 से एक और Important Chapter जिसका नाम है तीसरी कसम के शिल्पकार शैले इंदर और इस Chapter के जो राइटर है उनका नाम है प्रहलाद अगरवाल तो चलिए बिना बखवास के इस Chapter को शुरू करते हैं लेखक कह रहा है कि संगम नाम की फिल्म की आश्चर्य जनक सफलता के बाद फिल्म के नायक राज कपूर में गहरा आत्म विश्वास आ गया था यानि कि जब संगम नाम की फिल्म जो है वो सफल हो गई थी तो उसके बाद जो फिल्म के एक्टर थे राज कपूर उनके अंदर एक बहुत ही गहरा self confidence आ गया था जिसके कारण उन्होंने एक साथ चार फिल्मों में काम करने की सारवजनिक बात कर दी यानि कि उन्होंने announcement कर दिया ये चार फिल्में थी मेरा नाम जोकर, अजन्ता, मैं और मेरा दोस्त और सत्यम शिवम सुन्दरम परन्तु जब राजकपूर ने 1965 में मेरा नाम जोकर नामक फिल्म में काम करना शुरू किया तो उनके मन में भी यह बात नहीं आई कि इस फिल्म के एक ही भाग को बनाने में 6 साल का समय लग जाएगा मेरा नाम जोकर फिल्म के एक ही भाग में जब 6 साल लग गए तो इन 6 सालों के बीच में राज कपूर द्वारा अभिनय की हुई बहुत सारी फिल्में प्रदर्शित हुई यानि कि इन 6 सालों के बीच में उन्होंने बहुत सारी फिल्में की इन्ही फिल्मों में सन 1966 में कभी शैलेंद्र के द्वारा बनाई गई फिल्म तीसरी कसम भी शामिल है इस फिल्म में हिंदी साहित्य की एक दिल को छू लेने वाली कहानी को बड़ी ही सफलता के साथ कैमेरे की रील में उतार कर चल चित्र द्वारा प्रस्तुत किया गया था यानि कि इस फिल्म में हिंदी साहित्य की एक दिल को छू लेने वाली कहानी थी जिसे बहुत ही अच्छी तरीके से फिल्म में दिखाया गया था कहा चा सकता है कि तीसरी कसम फिल्म नहीं बलकि कवी शैलेंद्र द्वारा कैमरे की डील पर लिखी गई एक कवीता थी यानि कि कह सकते हैं आपकी जो तीसरी कसम थी वो कवी शैलेंद्र के द्वारा एक लिखी गई कवीता थी जिसे उन्होंने एक फिल्म के रूप में सभी को दिखाया था लेखक कहता है कि तीसरी कसम फिल्म कवी शैलेंद्र के जीवन की पहली और अंतिम फिल्म है इस फिल्म को बहुत सारे पुरसकारों से सम्मानित किया गया तीसरी कसम को राष्ट्र पती स्वर्न पदक दिया गया बंगाल फिल्म जर्णलिस्ट एसोशियेशन द्वारा भी इस फिल्म को सबसे अच्छी फिल्म के लिए पुरस्कृत किया गया और भी बहुत सारे पुरस्कारों द्वारा इस फिल्म को सम्मानित किया गया Moscow Film Festival में भी इस फिल्म को पुरस्कृत किया गया था यह फिल्म कला से परिपूर्ण थी यानि कि इसमें कला आर्ट जो है वो कूट कूट कर भरा हुआ था जिसके लिए इस फिल्म की बहुत तारीफ हुई थी इस फिल्म में शैलेंदर की भावकता यानि की सेंटिमेंट्स पूरी तरह से दिखाई देती है शैलेंदर ने एक ऐसी फिल्म बनाई थी जिसे सिर्फ एक सच्चा कवी हिरिदय से ही बना सकता था क्योंकि इतनी भावकता, इतने सेंटिमेंट्स केवल एक कवी के हृदय में ही हो सकती है लेखक कहता है कि फिल्म को देखकर ऐसा लगता है कि शैलिंदर ने फिल्म को पहले नहीं लिखा बलकि राजकपूर की भावनाओं को ही बाद में शब्द दे दिये हो राजकपूर ने भी अपने परम मित्र की फिल्म में बहुत मन लगा कर काम किया था बिना किसी महनत ताने की परवाह किये यानि कि बिना किसी महनत ताने यानि कि आप कह सकते हो कि महनत के बाद जो इनाम मिलता है उसकी परवाह किये बिना उन्होंने अपने इस मित्र की फिल्म में मन लगा कर काम किया था शैलेंद्र ने कहीं पर लिखा था कि जब वो राजकपुर के पास तीसरी कसम फिल्म की कहानी को लेकर गए तो उन्होंने बरे ही उत्साह के साथ फिल्म में काम करना स्विकार कर लिया परन्तू तुरंधी बड़ी गंभीरता के साथ बोले कि शैलेंद्र को उनका महनत आना पहले ही दे देना होगा महनत आना यानि कि महनत का जो फल होता है यानि कि उन्होंने कहा होगा कि उनके जो पैसे हैं वो उन्हें पहले ही दे देना होगा शैलेंद्र को ऐसी उमीद बिलकुल भी नहीं थी क्योंकि राजकपुर उनके बहुत पुराने दोस्त थे, मित्र थे और पुराना मित्र इस तरह से पूरी जिंदगी भर की दोस्ती का बदला लेगा यह कभी नहीं सोचा था शैलेंद्र का चहरा मुर्जा गया और शैलेंद्र का मुर्जाया हुआ चहरा देखकर राजकपुर मुस्कुरा कर बोले की निकालो एक रुपया, उनका पूरे का पूरा महनत ताना वो भी फिल्म से पहले शैलेंद्र राजकपूर के इस दोस्ताना अंदाज को जानते तो थे परंतु एक फिल्म निर्माता यानि कि एक फिल्म डिरेक्टर के रूप में बड़े बड़े सूज बूझ से ब्यवसाई करने वाले भी चकर खा जाते हैं फिर शैलेंद्र तो अभी इस ब्यवसाई में नए थे क्योंकि यहां उनकी पहली फिल्म थी इसलिए वो थोड़ा सोच में पर जाते हैं कि जो राजकपूर है शायद वो उनसे सचमुच मेहनत ताना यानि की पैसे मांग रहे हैं लेखक कहता है कि राजकपूर जानते थे कि तीसरी कसम फिल्म शैलेंद्र की पहली फिल्म है इसलिए उन्होंने एक अच्छे और सच्चे मित्र की तरह शैलेंद्र को फिल्म की असफलता के खत्रों से भी परिचित करवाया परंतु शैलेंद्र तो एक सज्जन भावनाओं में बहने वाले व्यक्ती थे जिनको ना तो अधिक धन संपत्ती का लालच था और ना ही नाम कमाने की इच्छा उन्हें तो केवल अपने आप से ही संतोष की कामना थी यानि की वो खुद को ही सैटिस्फाई करना चाहते थे तीसरी कसम फिल्म चाहे आज बहुत काम्या फिल्मों में गिनी जाती हो लेकिन यह एक करवा सच रहा है कि इसे परदे पर दिखाने यानि कि इसे रिलीज करने और प्रसारित करने के लिए लोग यानि की डिस्ट्रिब्यूटर्स बहुत ही मुश्किल से मिले थे यहां तक की तीसरी कसम फिल्म में राज कपूर और वहीदा रह्मान जैसे बहतरीन कलकार थे शंकर जै किशन का संगीत था जिनका संगीत उस समय सबसे जादा पसंद किया जाने वाला था और तो और इस फिल्म के परदे पर आने से पहले यानि कि इस फिल्म के रिलीज होने से पहले इस फिल्म के जो गाने थे वो बहुत जादा पसंद किये जा चुके थे पर अंतु इतना सब कुछ होने के बाद भी इस फिल्म को खरीदने वाला कोई नहीं था बात यह थी कि इस फिल्म की कहानी में जो भावनाएं थी उनको समझना किसी मुनाफ़ा कमाने वालों के लिए असान नहीं था इस फिल्म में जिस करुणा के साथ भावनाओं को दर्शाया गया था उनको किसी तराजू में नहीं तोला जा सकता था यानि कि ये जो फिल्म थी ये बहुत ही जादा सेंसिटिव थी इसलिए जब बड़ी मुश्किल से तीसरी कसम फिल्म को परदे पर दिखाया गया तो इसका प्रचार नहीं हो पाया यानि कि इस फिल्म का जादा प्रोमोशन नहीं हो पाया ये जादा लोगों तक नहीं पहुच पाया फिल्म को कब परदे पर दिखाया गया और कब फिल्म परदे से उतर गई किसी को पता भी नहीं चला लेखक कहता है कि ऐसा बिल्कुल नहीं था कि शैलेंडर 20 सालों तक फिल्म जगत में रहे और उनको वहां के रहन सहन या रंग धंग के बारे में कोई ग्यान नहीं था परन्तु बात तो यह थी कि वो फिल्म जगत के उस रंग धंग में फसकर अपनी इंसानियत को नहीं भूल चाहते थे श्री 420 का एक बहुत ही ज़्यादा पसंद किया गया गाना है प्यार हुआ इकराड हुआ प्यार से फिरक्यू डरता है दिल तो इसके एक अंतरे की एक पंग्ति और दूसरा होता है श्री दसो दिशाओं से कहेंगी अपनी कहानिया तो इस पंक्ती में यानिकि इस लाइन में जो संगितकार थे जैकिशन ने आपत्ती जताई थी उनका मानना था कि दर्शकों को चार दिशायतों समझ में आ सकती है परंतु जो दर्शक है जो ओडियंस है वो दर्श दिशाओं को कि पसंद को ध्यान में रख कर किसी भी फिल्म निर्माता को किसी भी जो फिल्म बनाने वाला होता है उसको कोई भी बिना मतलब की चीज दर्शकों को नहीं दिखानी चाहिए उनका मानना था कि एक कलाकार का यह भी करतव्य है कि वह दर्शकों की पसंद को अच्छा और सु और शैलेंद्र का यह यकीन गलत नहीं था क्योंकि दर्शक जो देखता है उसी को सच भी मान लेता है शैलेंद्र ने जो भी गीत लिखे वे सभी बहुत पसंद किये जाते रहे हैं शैलेंद्र ने कभी भी जोटे रंग ढंग या दिखावे को नहीं अपनाया वे अपने गीतो यानि कि अपने गानों में भावनाओं को अधिक महत्व देने वाले थे ना कि अपने गीतों के अपने गानों को कठिन बनाने वाले मेरा जूता है जापानी ये पतलून इंगलिस्तानी सरपे लाल टोपी रूसी फिर भी दिल है हिंदुस्तानी ये गीत यानि कि ये गाना शैलेंद्र ही लिख सकते थे क्योंकि इसमें सच्ची भावना जलक रही है उनके जो गाने थे वो नदी की तरह शांत तो लगते थे परन्तु उनका अर्थ समुद्र की तरह गहरा होता था इसी विशेष्टा को उन्होंने अपनी जिंदगी में भी अपनाया और अपनी फिल्म में भी इसी विशेष्टा को उन्होंने साबित भी किया लेखब कहता है कि तीसरी कसम अगर सिर्फ इकलौती नहीं तो उन कुछ सफल फिल्मों में जरूर है जिन्होंने साहित रचना के साथ सत प्रतीशत नयाय किया है सैलेंद्र ने राजकपूर जैसे कलाकार को अपनी फिल्म में एक छोटा आदमी हिरामन बना दिया था राजकपूर ने भी हिरामन की भूमी का इतनी बखूबी से निभाया कि सभी को राजकपूर हिरामन ही लगे यानि कि उन्होंने हिरामन का जो रोल था वो बहुत ही अच्छे से निभाया और लोगों को वो हिरामन ही लगे लेखक कहता है कि हमारी फिल्मों की सबसे बड़ी कमजोरी होती है कि उनमें लोगों के जीवन से संबंधित चीजे नहीं होती है फिल्में आम जीवन से बहुत दूर होती है अर्थात उनमें वास्तविक्ता जैसा कुछ भी नहीं होता है अगर फिल्मों में कहीं दुखत स्थितियों का वर्निंग किया जाता है यानि कि अगर कोई दुख परिस्थिति को दिखाया जाता है तो उसको बहुत अधिक बरहा चरा कर प्रस्तूत किया जाता है। बरहा चरा कर प्रस्तूत नहीं किया जाता है यानि कि बरहा चरा कर नहीं दिखाया जाता है। बीच रहते हुए भी नाम कमाने और धन की अत्याधिक चाह से मीलो दूर थे। जो बात उनकी असल जिंदगी में थी वो उसी को अपने गीतों में लिखा करते थे। उनके गीतों में सिर्फ दुख दर्द नहीं होता था। उनके गानों में सिर्फ दुख दर्द नहीं होता था। उन दुखों से निपटने या उनका सामना करने का इशारा भी होता था। और वो सारी क्रिया प्रनाली भी मौजूद रहती थी जिसका सहारा लेकर कोई भी व्यक्ती अपनी मंजिल तक पहुँच सकता है। उनका मानना था कि दुख कभी भी इनसान को हरा नहीं सकता बलकि हमेशा आगे बढ़ने का इशारा देता है। शैलिंद्र ने अपनी फिल्म तीसरी कसम में अपनी भावना को प्रस्तूत करने की सबसे अच्छी कला का उधारन दिया है। मुकेश की आवाज में सैलिंद्र का जो गाना है सजनवा बैरी हो गए हमार चिठिया हो तो हर कोई बाचे भाग न बाचे कोई अनोखा ही बन गया। यानि कि ये जो गाना है ये बहुत जादा ही अनोखा बन गया। अभिनय को देखते हुए यानि कि आक्टिंग को देखते हुए तीसरी कसम फिल्म राज कपूर के द्वारा उनके जीवन में की गई सबी फिल्मों में सबसे खूब सूरत फिल्म मानी जाती है। परिक्षन करने वाले यानि कि जो जाच प्रताल करते हैं और कला की परख करने वाले राज कपूर को आखों से बात करने वाले कलाकार मानते हैं। उन्हीं राजकपूर ने तीसरी कसम फिल्म में मासूमियत से अपने किरदार को उचायों के शिखर पर पहुँचा दिया राजकपूर ने जितने अच्छे ढंग से तीसरी कसम फिल्म में अभिने किया एक्टिंग किया उतना तो जागते रहो में भी नहीं किया था यानि कि जागते रहो फिल्म में भी उन्होंने उतने अच्छे से अक्टिंग नहीं किया था जितना उन्होंने तीसरी कसम फिल्म में अपने रोल को निभाया था जागते रहो में राज कपूर के अभिनय की बहुत अधित प्रशंशा की गई थी यानि कि जागते रहो मूवी में भी उनके एक्टिंग की बहुत जादा ही प्रशंशा की गई थी परंतु तीसरी कसम वा फिल्म है जिसमें राजकपूर अपना व्यक्तित्व भुलाकर हिरामन ही बन गये थे यानि कि उन्होंने उस रोल को इतने अच्छे से निपाया था कि कोई उन्हें राजकपूर नहीं समझ रहा था बलकि हिरामन ही समझ रहा था एक शुद्ध गाउ में रहने वाला गवार या मुर्ख गारी वाला जो सिर्फ दिल की जुबान समझता है दिमाग से वा कोई काम नहीं लेता तो ये हिरामन के रोल के बारे में बात हो रही है उसके लिए सिर्फ महबत ही ऐसी चीज है जिसका कोई अर्थ है बाकी किसी दूसरी चीज का उसके लिए कोई अर्थ नहीं है अखक कहता है कि तीसरी कसम फिल्म राजकपूर के फिल्मी जीवन में अभिनय का वह पराव था यानकि आक्टिंग का वह पराव था जब राजकपूर को एशिया के सबसे बरे शोमैन का स्थान मिल चुका था राजकपूर का अपना खुद का व्यक्तित्व ही कहावत बन चुका था लोग उनकी मिसाल देने लगे थे लेकिन तीसरी कसम फिल्म में राजकपूर ने अपने उस महान व्यक्तित्व को पूरी तरह से हिरामन बना दिया था पूरी फिल्म में राज कपूर कहीं पर भी हिरामन का अभिनाय करते हुए नहीं दिखे बलकी वे तो खुद ही हिरामन बन चुके थे यानि कि पूरी फिल्म में कहीं पर भी आपको राजकपूर नहीं नजर आएंगे जब आप फिल्म देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये खुद हिरामन ही है ऐसा हिरामन जिसको हिराबाई की फेनू गिलासी बोली पर यानकी हिराबाई की बोली पर उनको प्यार दिखता है उनकी मनुआ नटवा जैसी भोली सूरत पर अपना सब कुछ हारने को तयार है और हिराबाई के थोड़े से भी गुस्से हो जाने पर अपने आपको ही दोशी ठहराता हुआ, सच्चा हिरामन बन जाता है, तो ये हिरामन के खैरेक्टर के बारे में है, दीसरी कसम की जो मुख्य कहानी है, वहक खुद लेखक, फरिश्वर नाथ रेणू ने लिखी है, कहानी का एक छोटे से छोटा भाग, उसकी छोटी सी छोटी बारिकिया, फिल्मों मे पूरी तरह से दिखाई देती है, तो ये था अमारे चैप्टर का एक्स्प्लेनीशन, आई होप आप लोगो समझ में आ गया होगा, अगर नहीं आया तो एक बार फिर से वीडियो को देख लो, मुझे यकीन है कि आपको समझ में आ जाएगा, तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सबस्क्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो कर देना, तो मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में एक और नीव चैप्टर के साथ,